Hello friends, welcome back to JK practice. तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे सिलेबस के बारे में, जो कि कुछ दिन पहले कि फाइनेंस डिपार्टमेंट द्वारा कि 1700 प्लस जो पोस्टें एडवर्टाइज हुई थी उनका सिलेबस की बात करेंगे हम आज। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो चलिए मेरे साथ इस वीडियो में देखते हैं सिलेबस, कौन-कौन सा सिलेबस आया है। तो चलिए अगर हम पहले नज़र डालें यहाँ पे, तो ये नोटिफिकेशन आज की डेट में आउट हुई है। तो इसमें कुछ 16 तारीख को कुछ एडवर्टाइज हुआ था कि ये नोटिस 1700 पोस्टें थी JKSSB ने एडवर्टाइज़ की थी। तो देखिए फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट की जो पोस्टें हैं तो उनका सिलेबस आप यहाँ पे देख सकते हैं, पूरा डिटो मैच कर रहा है कि थोड़ी बहुत चीज़ें जो कि चेंजेस में आई हैं इनकी, जो रिवर्स कुछ कुछ चीज़ें हैं, रिकॉग्निशन एक्ट 2019, ये चीज़ें यहाँ पे कुछ चेंजेस हुई हैं। तो बाकी आप मैथ का सिलेबस देख सकते हैं, तो ये जहाँ तक मुझे लग रहा है सेम है। इकोनॉमिक्स का यहाँ तक मुझे लग रहा है तो ये भी यहाँ तक सेम ही लग रहा है मुझे, ठीक है। कंप्यूटर एप्लीकेशन की बात करता हूँ तो कंप्यूटर को रिड्यूस करके आपका 20 मार्क्स कर दिया है, पहले आपका 30 मार्क्स का था। तो नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो नेक्स्ट में अकाउंटेंसी है, तो जो कि आपकी अब 20 मार्क्स की कर दी है, तो वही चीज़ें हैं जो पहले थी। तो बायोलॉजी जो है कि आपकी साइंस सेक्शन है, तो अब क्या किया है कि इक्वल इंपॉर्टेंस दी गई है सबको। तो सेक्शन टोटल की बात करूँ तो सब्जेक्ट 1 2 3 4 5 6 सब्जेक्ट हैं, तो 10 नंबर की आपकी स्टैटिक्स है, बाकी आपका 20 20 कर दिया गया है, ठीक है। तो एक, अ, इस नोटिफिकेशन को आप JKSSB की ऑफिशियल साइट द्वारा भी देख सकते हो। अगर सब इंस्पेक्टर की बात करें तो फाइनेंस की, तो वहाँ पे आप सिलेबस देख सकते हो। अ, इंग्लिश है 20 मार्क्स की, तो जनरल नॉलेज है, करंट अफेयर्स हैं। तो उसके बाद general knowledge with special reference to U T J N K ये भी है, जनरल साइंस भी है। और आप मेंटल एबिलिटी टेस्ट साइंस की बात करें तो मेंटल एबिलिटी टेस्ट हमने पहले बोला था कि हमारा जो कि सिलेबस चल रहा है लेटर सीरीज़ पे, जो कि हमारी वीडियो आई थी माइग्रेंट्स के लिए, तो अब वो अवेलेबल होगी इनके लिए, फाइनेंस के लिए भी, क्योंकि ऑल ओवर यूटी के लिए, ठीक है। उसके बाद 10+2 लेवल की पोस्टें पे आप जनरल इंग्लिश दे सकते हैं, मैथमेटिक्स देख सकते हैं, तो ये मैथमेटिक्स आपको चलेगा, हिस्ट्री आपको है, सिविक्स आपको है, ज्योग्राफी है। पूरी नोटिफिकेशन देखने के लिए JKSSB के ऑफिशियल साइट में लॉग लॉगिन करें, वहाँ पे दिख जाएगा कि हालांकि जो पूरा डिटो सिलेबस है पूरा मैच कर रहा है उनके साथ, माइग्रेंट्स के पीपल के साथ। तो 80 ये जूनियर असिस्टेंट और स्टेनोग्राफर की पोस्ट की सिलेबस है, यहाँ पे देख सकते हैं। रीजनिंग ऑलमोस्ट सेम है सबकी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जूनियर स्टैटिकल असिस्टेंट की यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट पोस्टें हैं, उनका सिलेबस है। मोटर व्हीकल की है, sub inspector motor vehicle inspector की है।
ये सिलेबस है आई थिंक ये कोई टेंथ क्लास की पोस्ट के लिए सिलेबस है। आर्टिकल देख सकते हैं यहाँ पे, जनरल अवेयर्स है, ट्वेंटी मार्क्स है, मैथमेटिक्स है, ये हमारा पूरा चल हो गया है। तो बेसिक साइंस है, रीजनिंग है जो आपका चल रहा है। तो बस गाइस इसमें मैट्रिक लेवल पोस्ट है जो कि टेंथ लेवल पोस्ट है। जनरल अवेयर्स टेंथ बेस्ड जो भी पोस्ट है उनका सारा सिलेबस एक जैसा ही है। तो कोई भी क्यूरीज होगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो ओके गाइस, इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में। तो अब आपका सिलेबस आ गया है तो उनकी प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दीजिए।